माया बिटिया पता नहीं कहाँ चली गई है, लेट हो गया है, जाती हूँ पार्लर खोलने। माया तू यहाँ? मम्मी मैं पार्लर खोल दी और कस्टमर भी लेके आ गई। अभी हमारी माया बिटिया बहुत समझदार हो गई है। बता बिटिया क्या करवाना है? आंटी मेरा मेकअप कर दो। ठीक है बेटा, कर देती हूँ तुम्हारा मेकअप। राधा अभी तो कितनी सुंदर लग रही है, देखो मेरी मम्मी कितना अच्छा मेकअप करती हैं। हेलो, हाँ हाँ ठीक है, मैं अभी आती हूँ। माया बिटिया मैं कुछ काम के लिए बाहर जा रही हूँ, पार्लर संभाल लेना। ठीक है मम्मी जाओ, आप टेंशन मत लेना, मैं संभाल लूंगी। माया बिटिया तुम्हारी मम्मी नहीं है? आंटी मम्मी अभी आ जाएंगी, आपको क्या करवाना है? अरे माया बेटा मुझे मेकअप करवाना है। मेकअप आंटी वो तो मुझे भी बहुत अच्छे से आता है। आइए बैठिए आंटी, मैं कर देती हूँ आपका मेकअप। अरे माया बेटा तुमको आता है? अच्छा ठीक है कर दो, वैसे ही मुझे लेट हो रहा है। ये क्या कैसा मेकअप कर दिया, मुझे एकदम से चुड़ैल बना दी। आंटी मुझे तो ऐसे ही मेकअप करने आता है। अपने माया बिटिया को यही सिखाई हो, देखो कैसे मेरा मेकअप करके मुझे भूत बना दी है। माया बिटिया तू ना एक दिन मेरा ये पार्लर बंद करवा के रखेगी। गुस्सा मत करो बहन जी, आपका मेकअप मैं ठीक कर देती हूँ। देखो मैडम आपका मेकअप अच्छे से हो गया। हाँ अभी तो एकदम अच्छे से हो गया मेरा मेकअप, अभी मैं सुंदर दिखने लगी, अब बढ़िया खूबसूरत दिख रही हूँ। अब मजे से मैं पार्टी में जाऊंगी। मम्मी मैं बाल नहीं कटवाऊंगा, नहीं कटवाऊंगा मम्मी। इतना बड़ा बड़ा बाल हो गया है, क्यों नहीं कटवाएगा? आज तो कटवाना पड़ेगा तुम्हें बाल। राधा, राधा तू भी यहीं पे बाल कटवाती है, तब तो मैं भी कटवाऊंगा। आंटी मेरा बाल ना तेरे नाम काट दो। अरे गोलू यहाँ पे लड़कियों लोग का बाल कटता है, लड़के का थोड़ी कटता है। तू जा यहाँ से। क्यों रे माया, क्यों बेटे को भगा रही है? तू बेटा कहीं मत जा, मैं तुम्हारा बाल काटूंगी। एक तो बेचारा बाल नहीं कटवाता है, कितना मुश्किल से नहीं वो आया है बाल कटवाने, तो ऊपर से नहीं माया उसको भगा रही है। नहीं बेटा मैं काटूंगी तुम्हारा बाल अच्छे से। दीदी इसका बाल अच्छे से काट देना, ये जो बोल रहा है तेरे नाम ना, ये तेरे नाम मत काटना। नहीं मम्मी मैं तेरे नाम ही कटवाऊंगा बाल। गोलू तो कितना शरारती हो गया, जो मैं बोल रही हूँ वैसे ही कटवा। नहीं नहीं मैं तेरे ही नाम कटवाऊंगा आंटी, मेरा तेरे ही नाम काटना। नहीं नहीं गोलू यहाँ पे लेडीज लोग का बाल कटता है। अरे माया बेटा ये क्या है लेडीज? अरे आंटी दुकान के बाहर लिखा है लेडीज, उसको पढ़ के अंदर आना चाहिए। एकदम निकम्मा है मेरा गोलू बेटा, ना तो पढ़ता है ढंग से ना कुछ, इंग्लिश में लिखा है पढ़ भी नहीं पाया, मुझे लेके अंदर चला आया। अरे आंटी वो क्या पढ़ेगा, उसको इंग्लिश आता ही नहीं। तो चुप कर माया, तू बहुत बोल रही है बढ़ बढ़ के। ए नालायक, वो सही तो बोल रही है, पढ़ना तो आता नहीं है इंग्लिश। चल जा गोलू, जा तू दूसरे सैलून में बाल कटवा।
नहीं नहीं, मुझे यही कटवाना है। राधा भी यही बाल कटवाती है ना, मुझे यही कटवाना है बाल, मैं यही कटवाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा दूसरे सैलून में। अरे तू चुप कर बेटा, मैं काटूंगी ना तुम्हारा बाल। देखो बेटा, बाल काट दी, कितना खूबसूरत दिख रहा है। गोलू, अभी तो कितना खूबसूरत दिख रहा है। हाँ हाँ, मेरा बाल आंटी काटी है तो खूबसूरत दिखूंगा। दीदी, बाल काटी तो कितना पैसा हुआ? तीन सौ रुपया हुआ। तीन सौ रुपया हुआ? ठीक है, गोलू के पापा पैसा जब भेजेंगे तो मैं आपका पैसा दे दूंगी। नहीं नहीं आंटी, पैसा दे के जाओ। तू चुप कर माया, जहाँ रहती है तहाँ हमेशा शैतानी करती रहती है।